Subscribe our channel and press the bell icon for more update.
Hi friends, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। तो आज हम आपके लिए एक और वीडियो लेकर आए हैं, तो देर न करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। आज यह वीडियो कुछ ज़्यादा ही लंबी हो जाएगी, इसमें हम ज़्यादा क्वेश्चन का डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, क्या बोरिंग, बोरहोल, तेल के कुओं तथा किसी तेल क्षेत्र में लगे पाइपलाइन खान की परिभाषा में शामिल है? तो इसमें पूछा गया है कि बोरिंग, बोरहोल और तेल के कुआं क्या किसी तेल क्षेत्र में लगे पाइपलाइन खान की परिभाषा में शामिल है कि नहीं है। तो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन ए नहीं, ऑप्शन बी है हाँ। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हाँ है। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक उपकरण या उसका सर्किट ऐसा स्पार्क उत्पन्न करने में अक्षम है जो कि ज्वलनशील गैस या भाप, इनफ्लेमेबल गैस या वेपर को प्रज्वलित इग्नाइट कर सके, इसको क्या कहते हैं? हमारा ऑप्शन है, ऑप्शन ए ज्वालारोधी उपकरण, flame proof apparatus, option B है आंतरिक रूप से सुरक्षित, इंट्रिंसिकली सेफ, ऑप्शन सी है सुरक्षा वर्धित ई उपकरण, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी आंतरिक रूप से सुरक्षित, इंट्रिंसिकली सेफ। अगला क्वेश्चन है, एक रेस्क्यू प्रशिक्षित व्यक्ति को किसी रेस्क्यू स्टेशन में कम से कम कितने दिनों के लिए नियुक्त किया जाएगा? तो हमारा ऑप्शन है, ऑप्शन ए 1 वर्ष के लिए, ऑप्शन बी 2 वर्ष के लिए, ऑप्शन सी है 3 वर्ष के लिए और ऑप्शन डी है 5 वर्ष के लिए। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, उसको 1 वर्ष के लिए नियुक्त किया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, वैसे सभी व्यक्ति जो गैस टेस्टिंग परीक्षा में बैठने की पात्रता रखते हों तथा उक्त परीक्षा में बैठने का इरादा रखते हों, परीक्षा से 3 महीने पहले व्यावसायिक प्रशिक्षण नियम 1966 के किस सूची के अनुसार प्रशिक्षित किए जाएंगे? इसके ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुसूची 5, ऑप्शन बी है अनुसूची 6, ऑप्शन सी है अनुसूची 7 और ऑप्शन डी है अनुसूची 8। तो हमारा राइट आंसर होगा अनुसूची 8, ऑप्शन डी। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक चिकित्सा कक्ष फर्स्ट एड रूम में माइंस रूल 1955 के किस अनुसूची के अनुसार इक्विपमेंट रखे जाएंगे? ऑप्शन है ऑप्शन ए 4 अनुसूची, ऑप्शन बी है थर्ड अनुसूची, ऑप्शन सी है सेकेंड अनुसूची और ऑप्शन डी है अनुसूची 1। तो हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी अनुसूची 2। तो first aid room mines rule 1955 के तहत अनुसूची 2 में सब इसके इक्विपमेंट रखे जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, किसी खान का समूह ग्रुप ऑफ माइन सामूहिक रूप से एक रेस्क्यू रूम स्थापित कर सकते हैं जो कि चीफ इंस्पेक्टर की पूर्व अनुमति से रेस्क्यू स्टेशन की तरह कार्य कर सकता है। यदि सभी खानों को मिलाकर साधारण नियोजित व्यक्तियों की संख्या कितने अधिक हो? ऑप्शन है ऑप्शन ए 1000, ऑप्शन बी है 1500 और ऑप्शन सी है 100, ऑप्शन डी है 5000। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 5000। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। कम से कम कितने समय अंतराल पर ब्रीदिंग ऑपरेटर श्वसन यंत्र को इसके फ्लोमीटर की जांच की जाएगी? तो हमारा ऑप्शन है पहला 3 महीने पर, ऑप्शन बी है 6 महीने पर, ऑप्शन सी है 5 महीने पर और ऑप्शन डी है प्रत्येक महीना। तो इसमें पूछा गया है कि कम से कम कितने समय अंतराल पर ब्रीदिंग ऑपरेटर्स के फ्लोमीटर की जांच की जाएगी। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, इसकी जांच 6 महीने पर की जाएगी।
तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। नई खान खोलने की सूचना चीफ इंस्पेक्टर, रीजनल इंस्पेक्टर तथा जिला मजिस्ट्रेट के अलावा किसके पास भेजी जाएगी? हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए भारतीय खान ब्यूरो के प्रमुख, chief of Indian bureau of mines. Option B है कोल मिनिस्टर, कोयला मंत्री। ऑप्शन सी है राज्य सरकार और ऑप्शन डी है इनमें से किसी को भी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कोयला मंत्री को भेजेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, यदि किसी दुर्घटना में 4 से अधिक व्यक्ति घायल हो गए हैं तो किस नियम के अनुसार इसकी जानकारी दी जाएगी? हमारा ऑप्शन है option A regulation 9, option B mines act का सेक्शन 23, ऑप्शन सी है सर्कुलर और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सर्कुलर लेग 4/1976। हमारा अगला क्वेश्चन है, द्वितीय या तृतीय श्रेणी के खान में कितने से अधिक औसत मासिक उत्पादन होने पर संवातन अधिकारी वेंटिलेशन ऑफिसर के पद पर केवल मैनेजर सर्टिफिकेट होल्डर व्यक्ति की नियुक्ति की जाएगी? तो इसमें पूछा गया है कि द्वितीय, सेकेंड या थर्ड डिग्री के खान में कितने से अधिक एवरेज जो इसका मंथली प्रोडक्शन है, आउटपुट है, वो वेंटिलेशन ऑफिसर के पद पर केवल मैनेजर सर्टिफिकेट होल्डर वाला व्यक्ति ही उसमें नियुक्त की जाएगी। इसका जो मंथली जो प्रोडक्ट उत्पादन है वो जान लेते हैं। हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए है 15,000 टन, ऑप्शन बी है 10,000 टन और ऑप्शन सी है 5,000 टन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा राइट आंसर होगा इनमें ऑप्शन बी 10,000 टन। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। किस नक्शों का समतल भंडारण किया जाएगा? हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए भूमिगत नक्शा तथा भूतल नक्शा, underground and surface plan. Option B है भूमिगत नक्शा तथा संवातन नक्शा, underground and ventilation plan. Option C है भूमिगत नक्शा तथा ऊर्ध्वाधर नक्शा, underground plan and vertical section. हमारा लास्ट ऑप्शन है भूमिगत नक्शा तथा भूवैज्ञानिक नक्शा, अंडरग्राउंड एंड जियोलॉजिकल प्लान। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी भूमिगत नक्शा तथा ऊर्ध्वाधर नक्शा। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, 50 मीटर से अधिक तथा 250 मीटर तक की गहराई वाले चानक में इस्तेमाल किए जाने वाले गाइड रस्से का, गाइड रोप का न्यूनतम व्यास कितना होगा यदि रस्सा 6/1 टाइप है? तो हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए 32 mm, ऑप्शन बी है 36 mm, ऑप्शन सी है 24 mm एंड ऑप्शन डी है 29 mm। तो हमारा जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन ए 32 mm। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। खुदाई चानक सिंकिंग शाफ्ट की गहराई कितनी होने पर स्पष्ट तथा निश्चित संकेत देने के लिए दो अलग अलग व्यवस्था होगी? ऑप्शन है option A 150 metre, option B है 100 मीटर, हमारा ऑप्शन सी है 45 मीटर और ऑप्शन डी है किसी भी गहराई पर। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी किसी भी गहराई पर। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। वाइंडिंग इंजन के ब्रेक की जांच कोलियरी इंजीनियर या अन्य सक्षम व्यक्ति द्वारा कम से कम कितने अंतराल पर की जाएगी? तो इसमें पूछा गया कि वाइंडिंग इंजन के ब्रेक की जांच कोलियरी इंजीनियर या अन्य जो भी सक्षम व्यक्ति है उसके द्वारा कम से कम कितने घंटे की अंतराल पर की जाएगी। हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए 24 घंटे, ऑप्शन बी 7 दिन, ऑप्शन सी है 45 दिन और ऑप्शन डी है 70 डे। हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 24 घंटे। 24 घंटे के अंतराल पर इसकी जांच की जाएगी। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। यदि हॉलेज रोड की ढाल ग्रेडियंट इन 1 in 6 से कम है तो कम से कम कितनी दूर दूर पर मैन होल बनाए जाएंगे? यदि हॉलेज रॉड की ग्रेडियंट 1 in 6 से कम है तो कम से कम कितनी दूर पर मैन होल बनाए जाएंगे? तो हमारा ऑप्शन है option A 10 metre, option B है 20 मीटर, ऑप्शन सी है 30 मीटर और ऑप्शन डी है 16 मीटर। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी 20 मीटर। 20 मीटर की दूरी पर मैनहोल बनाएंगे। अगला क्वेश्चन है, कम से कम कितने समय अंतराल पर कोल टब के कपलिंग चैन, सुरक्षा क्लच तथा दूसरे जोड़ने वाले साधनों अटैचमेंट्स की जांच सक्षम व्यक्ति द्वारा की जाएगी? हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए 7 दिन, ऑप्शन बी है 10 दिन और ऑप्शन सी है 14 दिन, ऑप्शन डी है 15 दिन। तो हमारा जो राइट आंसर है वो है 14 दिन। कम से कम 14 दिन के समय अंतराल पर कोल टब के कपलिंग चैन, सुरक्षा क्लच तथा दूसरे जोड़ने वाले साधनों की जांच सक्षम व्यक्ति द्वारा की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, यदि विद्युत से हुई दुर्घटना में कोई जानवर मारा जाता है या घायल होता है तो इसकी सूचना किसके पास भेजी जाएगी? हमारा ऑप्शन है option A chief inspector, option B regional inspector, option C Khan का इंस्पेक्टर एंड ऑप्शन डी है इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर होगा, इसी के पास सूचना भेजी जाएगी। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। किस न्यूनतम समय अंतराल पर एक HEMM के स्थायित्व की जांच किसी स्वतंत्र एजेंसी के द्वारा कराई जाएगी? यह जांच प्रत्येक बड़ी ओवरहॉल के अलावा होंगी। तो हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए 1 वर्ष, ऑप्शन बी 6 माह, ऑप्शन सी 3 माह और ऑप्शन डी है प्रत्येक माह। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 1 वर्ष। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। बोर्ड एंड पिलर मेथड में गैलरी की अधिकतम चौड़ाई कितनी होनी चाहिए? हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए 4.2 मीटर, ऑप्शन बी है 2.4 मीटर और ऑप्शन सी है 4.8 मीटर, ऑप्शन डी है 3 मीटर। तो इसका राइट आंसर होगा, जैसा कि आप सभी को पता होगा, 4.8 मीटर है बोर्ड एंड पिलर मेथड में गैलरी की अधिकतम चौड़ाई। और इसकी हाइट की बात करें तो गैलरी की हाइट 2.4 मीटर होनी चाहिए। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। सीमेंट कैप्सूल के द्वारा जाम किए गए या जाम किए जाने वाले रूफ बोल्ट का भारवाही सामर्थ्य इंकोरेज टेस्टिंग जाम करने के 28 दिन बाद कितना होना चाहिए? हमारा ऑप्शन है option A 3 ton, option B 15 ton, option C 10 ton और ऑप्शन डी है 12 टन। तो इसमें पूछा गया है सीमेंट कैप्सूल के द्वारा जाम किए जाने वाले रूफ बोल्ट का जो इंक्रेज टेस्टिंग स्ट्रेंथ है वो जाम करने के 28 दिन बाद कितना होना चाहिए। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 12 टन। अगला क्वेश्चन है, किसी बहुत ज़्यादा ढाल वाले सीम में खूंटों को झुकाकर लगाया जाता है, प्रत्येक कितने डिग्री ढाल इंक्लिनेशन ऑफ सीम पर खूंटों को 1 डिग्री झुकाया जाएगा? Option A 3, option B है 6, ऑप्शन सी है 7, ऑप्शन डी है 5। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन 6, ऑप्शन बी है 6।
तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, यदि वायुवाही श्वसनीय धूल में मुक्त सिलिका फ्री सिलिका 5% से कम है तो कितनी मात्रा में वायुवाही श्वसनीय धूल हानि रहित माना जाएगा? हमारा ऑप्शन है option A 5 milligram पर मीटर क्यूब से अधिक नहीं, ऑप्शन बी है 3 मिलीग्राम पर मीटर क्यूब से अधिक नहीं, ऑप्शन सी है 6 मिलीग्राम पर मीटर क्यूब से अधिक नहीं और ऑप्शन डी है 2.5 मिलीग्राम पर मीटर क्यूब से अधिक नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option B 3 milligram पर मीटर क्यूब से अधिक नहीं। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, लॉन्ग वॉल वर्किंग के गेट रोड में light type stone dust barrier लगाया जाएगा। यह बैरियर फेस के निकटतम बिंदु से कितनी से कितनी दूरी के बीच लगाया जाएगा? तो इसके ऑप्शन है ऑप्शन ए 45 मीटर से 110 मीटर तक, ऑप्शन बी है 135 मीटर से 365 मीटर तक, ऑप्शन सी है 180 मीटर से 320 मीटर और ऑप्शन डी है 133 मीटर से 320 मीटर। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा 45 मीटर से 110 मीटर।
तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, किसी पानी भरे हुए स्थान की ओर बढ़ने वाली फेस में एडवांस बोर होल के साथ तिरछे होल भी मारे जाएंगे। ये तिरछे होल कितने इंटरवल पर मारे जाएंगे? तो इसके ऑप्शन है 3 मीटर, ऑप्शन बी है 45 मीटर, ऑप्शन सी है 5 मीटर और ऑप्शन डी है 1.5 मीटर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी 5 मीटर। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। भूमिगत खान में प्रत्येक उस जगह पर जहां आदमी काम करता हो या गुजरते हो वहां CO2 की अधिकतम कितनी प्रतिशत मात्रा होनी चाहिए? ये क्वेश्चन तो आप सभी को इसका आंसर पता होगा। तो चलिए इसके ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है 0.3%, ऑप्शन बी है 0.03%, ऑप्शन सी है 0.4% और ऑप्शन डी है 0.5%। तो इसमें पूछा गया है कि अंडरग्राउंड माइंस के प्रत्येक उस जगह पर जहां आदमी वर्कर काम करते हैं या वहां से गुजरते हैं वहां CO2 की कितनी मात्रा होनी चाहिए, उससे अधिक नहीं होनी चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 0.5%। ये इसका लिमिट है, इससे अधिक नहीं होनी चाहिए। तो बढ़ते हैं हमारे और अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, किस नियम के अनुसार भूमिगत खान में काम करने वाले व्यक्ति प्रत्येक व्यक्ति को साथ में कैप लैंप ले जाना आवश्यक है? तो किस नियम के अनुसार अंडरग्राउंड माइंस में कैप लैंप ले जाना आवश्यक है? तो हमारा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन ए है कोल माइन रेगुलेशन 2017 के रेगुलेशन 176 के अनुसार, ऑप्शन बी है कोल माइन रेगुलेशन 2017 के अनुसार रेगुलेशन नंबर 177 के अनुसार 177 और ऑप्शन सी है कोल माइन रेगुलेशन 2017 के रेगुलेशन 175 के अनुसार और ऑप्शन डी है माइंस रूल 1955 के नियम 55 के अनुसार। तो हमारा राइट आंसर होगा option B coal mine regulation 2017 के रेगुलेशन 177।
तो हमारा अगला क्वेश्चन है, कट फेस वाले किसी ब्लास्ट होल में अधिकतम कितना बारूद चार्ज किया जा सकता है? इसमें पूछा गया कि कट होल वाले फेस में अधिकतम मैक्सिमम जो बारूद है वो कितना चार्ज किया जा सकता है। तो हमारा ऑप्शन होगा option A 1000 gram, option B है 565 ग्राम, ऑप्शन सी है 754 ग्राम, ऑप्शन सी है 545 ग्राम, ऑप्शन डी है 545 ग्राम। तो हमारा राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन ए 1000 ग्राम हम मैक्सिमम बारूद यूज़ कर सकते हैं कट फेस वाले ब्लास्ट होल में।
तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं इसी तरह के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले अपडेट आपको मिलती रहे।